अस्सलाम वालेकुम friends friends welcome to my channel Shamajaved kitchen. Friends, आज मैं बना रही हूँ dum aloo. आज हम बहुत ही टेस्टी dum aloo की सब्ज़ी बनाकर तैयार करेंगे और इसे हम एकदम आसान तरीके से बनाएंगे, जिसे आप कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हो। अभी मैं आपको बता दूं तो ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। यकीन मानिए, अगर आप इस तरह से मेरे बताए हुए तरीके से अगर इस रेसिपी को बनाएंगे तो हर बार बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं टेस्टी रेसिपी dum aloo. सबसे पहले तो हमें लगेंगे बेबी पटेटो, मतलब छोटे आलू। आप अगर छोटे आलू ना मिले तो मीडियम साइज़ की भी आलू ले सकते हैं। मैंने एक केजी लिए हैं। आप अपने फैमिली मेम्बर्स के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मेरे मेंबर्स ज़्यादा हैं तो मैंने एक केजी लिए हैं आलू। और ये मैंने लिए हैं चार प्याज। मैंने एक किलो के लिए चार प्याज लिए हैं। अगर आप ढाई सौ ग्राम कर रहे हैं तो एक प्याज ही इस्तेमाल करें। और यहाँ पे मैंने लिए हैं छः टमाटर। आप क्वांटिटी हिसाब से कम ज़्यादा कर दें। और ये हरा धनिया, दो इंच अदरक का टुकड़ा और लहसुन दो गड्डियाँ। अब हमें टमाटरों को काट लेना है बड़े-बड़े टुकड़ों में। अब इसका हम पेस्ट बनाने वाले हैं, तो इस तरह से इसको काट लें। इसी तरह से अदरक के भी टुकड़े छोटे-छोटे काट लेते हैं। अब हमें हरा धनिया डालना है। तो हरा धनिया के लिए मैं ये जो डंठल वाला हिस्सा है इसमें डालूंगी और जो सामने वाला हिस्सा है मैं ऊपर से डालने के लिए रख दूंगी। और हाँ, इसको मैं इसमें डालकर बारीक पेस्ट बनाने वाली हूँ इसका। अब ऐड करते हैं ये सारा लहसुन। क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है मेरी तो मैंने लहसुन थोड़ा ज़्यादा लिया है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लें। और ये दो टेबलस्पून मैंने जीरा ऐड किया है इसके अंदर। अब हम इन सब चीज़ों को पीस लेने वाले हैं, तो चलिए पीसते हैं। देखिए अब इसका माशाल्लाह से एकदम बारीक मैंने इसका फाइन पेस्ट बना लिया है। एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। अब रही प्याज, प्याज को हम बारीक बारीक टुकड़ों में काटने वाले हैं। इसको हमें पीसना नहीं है, कुछ रेसिपीज़ में पीस कर डालते हैं, पर हम लोग इसको बारीक टुकड़ों में काट कर डालेंगे तो इसकी टेस्ट बहुत अच्छी, अच्छे से गोल्डन ब्राउन करने पर बहुत अच्छी टेस्ट आएगी। तो इसको मैं इस तरह से एकदम बारीक से कट कर लेती हूँ ताकि तेल में जल्द से जल्द फ्राई हो जाए। इस तरह से बारीक चॉप कर लें।
तो अब आप देख सकते हैं मैंने चारों प्याज को बारीक कट कर लिया। अब एक कुकर को हम पहले गैस पर रख लेते हैं, इसमें थोड़ा पानी ऐड कर लेते हैं। अब इसमें आलू को ऐड करते हैं। अब हमें सिर्फ इसकी एक सीटी लेनी है। एक सीटी होने के बाद इसे फ़ौरन खोलना है। देखिए एक सीटी हो चुकी है हमारी। अब इसको हम फ़ौरन से इसका गैस निकाल कर इसको खोल लेते हैं। अब फ़ौरन से गर्म पानी से निकाल कर चिल पानी में डाल दें और इसको छील लें। ये प्रोसीजर बहुत जल्द करनी है। देखिए मैंने इसको ठंडे पानी में डालकर इसको छील लिया है। अब इसको मैं सारे आलू में इस तरह फोक की मदद से होल कर दें ताकि मसाला अंदर तक अच्छे से अब्जॉर्ब हो सके, वरना जो आलू हैं वो बहुत फीके फीके लगेंगे। ये मैंने सारे आलूओं में होल कर लिए हैं। अब हमें इसे फ्राई करना है। तो देखिए मैं इसे डीप फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। मैं डीप फ्राई इसलिए कर रही हूँ ताकि आलूओं पर अच्छे से एक परत जम जाए। डीप फ्राई करने पर ऊपर की जो स्किन रहती है वो एक कोट हो जाती है, अच्छे से एक स्किन पर एक लेयर आ जाती है। तो मैं इसको अच्छे से इस तरह से डीप फ्राई कर रही हूँ। गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लें। आप देख सकते हैं अब गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं ये। इस तरह से अच्छे से फ्राई करने से क्या होता है, सब्ज़ी में आलू फटेंगे नहीं। अब ये जो बाकी बचा हुआ तेल है इसे हम फ्राई करने के लिए यूज़ करेंगे। इसे कढ़ाई साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, इसी में हम करेंगे। अब तेल थोड़ा सा मैं कम कर लेती हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तेल हो जाएगा। इतनी क्वांटिटी काफ़ी है अब सब्ज़ी के लिए। तो अब इसमें हम हम यूज़ कर रहे हैं कुछ गरम मसाले और ये दो हरी मिर्च। तो इस हरी मिर्च को मैं तोड़ के डालूंगी क्योंकि तेल चटकने लगेगा। ये दो ऐड करती हूँ तेज़ पत्ते, ये पांच लौंग, एक चक्कर फूल और ये चार इलायची और एक बड़ी इलायची। मैंने इलायचियों के मुंह थोड़े से खोल लिए हैं। अब एक दालचीनी का टुकड़ा और अब इसको थोड़ा सा भून लेते हैं। ये गरम मसालों का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इस सब्ज़ी में। अब ऐड किए मैंने दो हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को भी मैं थोड़ा सा भून लेती हूँ, इसमें अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। अब इसमें ऐड करते हैं ये बारीक कटी हुई प्याज। अब प्याज को हमें इतना अच्छे से ब्राउन करना है कि इसकी जो टेस्ट है वो इस प्याज से ही आएगी। बिल्कुल गोल्डन ब्राउन करना है। देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं कितना गोल्डन ब्राउन हो चुका है और इसकी क्वांटिटी भी कितनी कम हो चुकी है। इसी तरह से हमें इस सब्ज़ी के लिए प्याज को गोल्डन ब्राउन करना है। अब इसमें ऐड करते हैं ये पीस के रखा हुआ मसाला, जिसमें हमने टमाटर, अदरक, लहसुन, हरा धनिया, जीरा यूज़ किया था। इसको अब इसमें ऐड कर लेते हैं। अब हाई फ्लेम पर इसको हम अच्छे से थोड़ा सा भून लेते हैं।
अब आप देख सकते हैं मसाले थोड़े से गर्म हो चुके हैं। अब इसमें ऐड करते हैं एक टेबलस्पून हल्दी, एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ़ टेबलस्पून गरम मसाला और दो टेबलस्पून कोरिएंडर पाउडर यानी धना पाउडर। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हमें इसे धीमी आंच पर ही मिक्स करना है, क्योंकि जब हम धीमी आंच पर रखेंगे तो ही मसाले का फ्लेवर छोड़ेगा अच्छे से। इसमें अब ऐड करते हैं एक टेबलस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर दें। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अब इसको हमें छोड़ना है धीमी आंच पर। अब मैं इसको ढक देती हूँ पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट तक इसको मसाले को हम अच्छे से पकने के लिए छोड़ देते हैं धीमी आंच पर। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं मसालों में से तेल छूटने लगा है। अब इसमें ऐड करते हैं ये फ्राई करके रखे हुए आलू। अब इसमें आलू को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये आलू बिल्कुल फटेंगे नहीं, क्योंकि हमने इसको उबालने के बाद चिल वाटर में डाल दिया था और उसके बाद इसको डीप फ्राई भी किया है। तो अब इसको हम कोट करते हैं कोरिएंडर से और इसको ढक कर हम अब पाँच से दस मिनट तक भी आप इसको पका सकते हैं ताकि मसाला अंदर तक अब्जॉर्ब हो सके। माशाल्लाह, अब देखिए पाँच मिनट के बाद कलर कितना अच्छा आया है और इसकी खुशबू से तो सारा घर महक रहा है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए, आप जैसे चाहें इसको हिला सकते हैं। ग्रेवी आपको अगर चाहिए तो आप इसकी और भी थोड़ा सा ग्रेवी बढ़ा सकते हो। माशाल्लाह, अभी रेसिपी बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, अपनी फैमिली को खिलाइए, आप भी खाइए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप नए हो मेरे चैनल पर, पहली बार वॉच कर रहे हो मेरा वीडियो, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। तो मैं अगली वीडियो तक लेती हूँ रुखसत। अल्लाह हाफिज़।